आजकल वर्क शेडियू लेना जाद बीजी हो गया है कि आपा लैप टॉप्स जादा यूज़ कर दें या मोबाइल पॉंच जादा यूज़ कर दें जिसरे करके आपनों कंटिनियूसली अपनी गर्दन नों नीचे चुका के गम करना पेंदा है पर बैटन दी जॉब होन करके अपनी कमर देविश दिक्त रहनी शुरू बचांदिया चोटे-चोटे बच्ची भी जड़े हैंगे आजकल मुटापे दा शिकार हो रहे ने जिनना करके उना दे जॉइंट्स प्रॉब्लम रहें दिया अक्सर सर्वाइकल दी प्रॉब्लम या कमर दर्दी रिकत या फिर गोड़े इंतक्लीफ चादा देखनों मिल दी कि बाए वाली चीज़ां जदो भी अपा लेने या उनननों अगर आपा खाने है ता अपनी दर्दाबाद जान दिया ने तश्यकाल जी मैं अमर जो सिंग तुसी देख रहे हो दा सीटी हैडलाइन अज कल जड़ी लोगकांच प्रॉब्लम जड़ी ज़्या देखनों मिल रही है कि बैक पेन हुंदी है या साड़ा कम का जड़ा है और दाना हो गया के ज़्यादा सेटिंग ज़ॉब हुंदी है सा पच्ची 30 साल दे उमर जड़े नौजवान ने और भी पेंज रहनिया स्टार्ट हो गया तो एही टॉपिक जड़ा है लाके ऐसी आज पहुंचे हां जी डॉक्टर शार्दा आयूरवेदा हॉस्पिटल देविच लुद्याना देविच टे साटेनल डॉक्टर साब जड़ होगी है अजकल वर्क शेडियूल इनना ज्यादा बीजी हो गया कि आप लैप्टॉप्स जादा यूज कर दें या मोबाइल पोन जादा यूज कर दें जिदे करके अपनों कंटिनियूसली अपनी गर्दन नो नीचे चुका के कम करना पेंदा है जिदे करके आपनों पास्ट फूड अपा ले लेने या फिर बहुत जंक फूड अपका खाने या जिदे करके वेट बदना शुरू हो जानदा है चोटे-चोटे बच्ची भी जेड़े है आजकल मुटापेदा शिकार हो रहे ने जिनना करके उना दे ज्वाइंट्स प्रॉब्लम रेंदी है अ अक्सर सर्वाइकल दी प्रॉब्लम या कमर दर्द दी दिक्कत या फिर गोड़ें तकलीफ जादा देखनों में जेड़ा एक प्रॉब्लम जेड़ी है कि साथा डाइट शेडियूल सही नहीं रेंदा है यहां साथा वर्क जेड़ा हो इतना दा हो गया ते एक जड़ा नॉ हेल्दी खाना चाहिदा है मैं यह नहीं कहूंगे कि फास्ट बिल्कुल नहीं खाना चाहिदा जो चीज तो नू पसंद है तुसी वीक चीकवारी या फिर वन्थ देविच एक वरी ले सकते हो बट अपनी डेली रूटीन देविच अपने लंच देविच तुसी एदन दी हो जड़ी फाइबर देविच हो नहीं देविच बहुत सारा न्यूट्रीशन हो वे थोड़ी जॉइंट्स ले यो बैनिफीशल हो क्योंकि बाये वाली चीज जदो भी अपना लेने या उनननों अगर आपका खाने है ता अपनी दर्दावद जान दिया ने जिमें अर्बी दही लसी दा अगर सेवन करना चांते हो तो दब एक पर्टिकुलर टाइम होंदा है रात देविच आपा इनू मना कर देए तो लंच देविच तुसी दही या लसी अगर लेना चाने हो ले सकते हो नाल दिनाल फ्रूट्स नो अपने डाइट देविच ज़रूर एड़ करो क्योंकि अपा जदो हेल्दी खामांगे ता अपनो बोन्स नो नूट्रीशन मिलेगा अपा कैलिशियम मिलेगा जीदे करके अपनी बोन्स जड़ियां है गया मजबूत हों गया ते अपनो उनना विच कोई भी तकलीफ नहीं रहेगी अगर कर देविच मैं तो नो दसना था प्रवी तुसी इस्तंवाल कर सकते हैं तुलसी जड़ी है घया हर कर्च अवलेबल हुनदीया ऑभी तुसी यूज कर सकते हो एलोवेरा है इस्तंवाल कर सकते हो ते में जड़ा है गूड़ शुगर नूँ आपका कट ऑफ करना रिफाइन शुगर ऑपा गुड़ शक्र दा सब्सक्राइब सब्सक्राइब बिल्कुल कि अधा इस्समाल करना आयरवेद विच बहुत अच्छा मनने जानदा है अपने अधायरवेद विच सत्धोत गृत इस्समाल किता जानदा है जिनना पुराना क्यों होगा और नहीं बैनिफीशल होंदा है आजकल आप अपनी बॉड़ी नूँ लेके अपनी फिग अपनी दूसरी प्रॉब्लम ता सॉल्व कर लें देया लेकिन जॉइंट अंदर यंदर वीक हो जान देया क्योंकि अपने जॉइंट्स नो अपनी बॉड़ी नू नरिश्मेंट नूट्रिशन लुब्रिकेशन लोड हों दिया जब तक अपना कोई चिकनाई वाली चीज न यह वह हमेशा गांद देसी गांद या फिर तर्दा बने होए इस्तमाल कर सकते हैं जी यह देसी को हुंदा एक आप जिन्यों के निया डालडा या वनसपति के ओजड़ा हुंदा एक रिफाइंड हुंदा एक तिन्नों जड़े ने गए अगर वैसे नॉर्मल यह आपने मे क्यों या फिर डालडा भी आपा इस्तमाल करने मना कर देयां क्योंकि वह रिफाइंड किते हुंदे है उनना विच इनी लुब्रिकेशन नहीं हुंदी जड़ी अपनी ज्वाइंट ली बैनिफीशल हुंदी है ता आपा हमेशा खाने देविच सरसों दा तेल या फिर देस कर सकते हैं क्यों खाना किन्ना लाब दायक है ते किन्ना नुकसान दायक है रिफाइंड या रिफाइंड शूगर जड़ी या यूज करना तो असी अपने कार देविच इन्ना चीज़ां दे जड़ा परियोग करके कुछ चीज़ां नों जड़ा है और तो आनू भी मैं सागर गागते ना दा सीटी हैट्लाइन्स